नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel technical gardening with Abhi में। दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है कि अभी बारिश का मौसम चल रहा है और काफ़ी ज़्यादा मात्रा में बारिश हो रही है। इस बारिश की वजह से काफ़ी हमारे पौधों में ग्रोथ काफ़ी अच्छी हो रही है, पर इस बारिश के काफ़ी नुकसान भी पौधों में देखने को मिलते हैं। फंगस होता है, रूट्स डैमेज होती हैं, सड़ जाती हैं, उनमें फंगस लगता है। तो कुछ मैं आपको तीन इम्पॉर्टेंट मस्ट do work बताऊँगा जो आपको बारिश के टाइम में, बारिश होने के बाद अपने गार्डन में ज़रूर करना है, अगर आप गार्डनिंग अपने गमले में या ग्रो बैग में करते हैं तो। तो वीडियो को आखिर तक देखिएगा, बहुत ही ज़रूरी चीज़ें हैं, बहुत ही ज़रूरी बात है कि आपको बारिश में अपने पौधों को बचाना कैसे है, जो प्रॉब्लम्स आती हैं उनसे पौधों को कैसे सरवाइव करने के लायक बनाना है ताकि बारिश का हम लाभ ले सकें, उसका कोई नुकसान ना हो। तो दोस्तों, कोई भी पार्ट स्किप ना करें, वीडियो में लास्ट तक बने रहें और अगर चैनल पर नए हैं, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशंस आपको आसानी से मिलती रहे। तो दोस्तों, जो मैं आपको तीन काम बताने वाला हूँ उसमें से पहला है आपको बारिश के तुरंत बाद अपने गमलों को चेक करना, उसमें पानी नहीं लगने देना है। पानी लगने के दो रीजन्स हो सकते हैं, मैं आपको बताऊं। जैसे ये देखिए, इस आ, मेरे सब, मैं आपको दिखाता हूँ और भी गमले। ये है जिसमें आपको पानी दिख रहा है, करीब एक से डेढ़ घंटा हो गया बारिश को रुके हुए और यहाँ से पानी अभी ड्रेन आउट नहीं हुआ है, यानी कि जो नीचे तक की मिट्टी है गमले की वो पूरी तरह से गीली होगी। और इस तरह से जब मिट्टी गीली होती है और पानी जमा होता है तो ये जो रूट्स आप देख रहे हैं, ये ऊपर की तरफ दिख रहे हैं, ये फिर गलने लगते हैं और इनसे बीमारी पूरे रूट्स में फैलने लगती है। तो पहला तो ये रीजन होता है कि जब मिट्टी आपकी काफ़ी हार्ड हो, सख्त मिट्टी हो, जो नीचे पानी ड्रेन नहीं हो पा रहा हो, तो इस वजह से ऊपर की सतह पे पानी जमा होता है। और दूसरा जो रीजन होता है कि जो गमले का ड्रेनेज होल होता है वो ब्लॉक हो गया हो, चाहे पौधे के रूट से या फिर किसी मिट्टी मिट्टी जाके वहाँ फंस गई हो या फिर किसी और रीजन से जो ड्रेनेज होल होता है वो ब्लॉक हो जाए, तो इस प्रकार से गमले में पानी भरता है। तो इस मेरे गमले का जो रीजन है ये है मिट्टी का काफ़ी हार्ड होना, क्योंकि मैंने इस पौधे को कटिंग से ग्रो किया था और आ, जो मिट्टी हार्ड थी मैंने उसी में कटिंग लगा दी थी और ये तब से वैसे ही है, इसमें ग्रोथ काफ़ी अच्छी हो रही है पर मिट्टी काफ़ी हार्ड है। और इसके अलावा मैं आपको दिखाऊं जो बाकी गमले हैं मेरे ग्रो बैग हैं, देखिए किसी भी ग्रो बैग में आपको किसी भी तरह का पानी जमा हुआ नहीं मिलेगा, सब में से काफ़ी अच्छी अच्छे से पानी ड्रेन आउट हो जाता है। तो मैं आपको दिखाऊं कि जो ड्रेनेज होल होता है उसे आप कैसे चेक करेंगे। इस प्रकार से देखिए, गमले को हल्का पलटिए और आप देख सकते हैं यहाँ नीचे से पानी सारा निकल के आता है। तो आपको क्या करना है, ड्रेनेज होल जो होता है वहाँ किसी टूल की मदद से इस प्रकार से किसी लकड़ी से उसको आप जो होल होता है उसको साफ कर लें। इससे क्या होता है कि जो मिट्टी उट्टी फंसी हो या कंकड़ पत्थर फंसा हो जिसकी वजह से पानी नीचे ड्रेन नहीं हो पा रहा है तो वो ड्रेन हो जाता है।
अब इस प्रकार से दोस्तों जो पानी जमा हो जाता है तो आप मिट्टी काफ़ी ज़्यादा बारिश में गीली होती है, तो इसे तो आप चेंज कर नहीं पाएंगे। तो इसके लिए जो उपाय है, तत्कालीन उपाय, वो अगर ज़्यादा मिट्टी भरी, पानी भरा हुआ है और गमला हल्का है तो आप इसको इस तरह से टिल्ट करके, ये काफ़ी भारी है, मैं इसे नहीं दिखा सकता आपको टिल्ट करके, पर मैं छोटे गमले में बता सकता हूँ। जैसे ये गमला है, देखिए, अगर इसमें पानी भरा है तो इसे आप टिल्ट करके पानी निकाल लीजिए। और फिर मैं आपको इस गमले में बताता हूँ कि फिर आगे का प्रोसीजर क्या करना चाहिए। देखिए, कोई लकड़ी या डंडा ले लीजिए और इस प्रकार से इसमें नीचे तक काफ़ी अच्छे से होल कर दीजिए। तो ये एक जगह नहीं करना है आपको, कई जगहों पे इस प्रकार से आपको नीचे तक होल बनाना है। तो ये देखिए दोस्तों, पानी हमारा सारा नीचे की तरफ निकल गया है। अब वो धीरे धीरे ड्रेनेज होल के पास तक चला जाएगा और वहाँ से पानी ड्रेन आउट हो जाएगा। और जैसे ही थोड़ी धूप हो, आपकी मिट्टी सूखे, तो अगर आप चाहें तो गमले में से पौधे को निकाल के ट्रांसप्लांट कर लें और नई मिट्टी में इस पौधे को लगा दें। और अगर आप नहीं ऐसा कर सकते हैं, अभी आपके पास तैयार मिट्टी नहीं है, तो आप ऊपर से तीन से चार इंच की मिट्टी निकाल लें और उसको फिर थोड़ी Cocopeat या मोटी वाली सैंड या राइस हस्क जो भी आपके पास अवेलेबल हो उसे मिला के वापस से कवर कर दें। तो इस प्रकार से आप इस प्रॉब्लम से निजात पा सकते हैं। अब बात करते हैं दोस्तों दूसरी प्रॉब्लम की, जिसकी वजह से हमारे पौधे ख़राब होते हैं। वो ये होता है दोस्तों कि देखिए, बाकी टाइम में हम मल्चिंग करते हैं, चाहे वो गर्मी हो चाहे सर्दी हो, मल्चिंग के काफ़ी सारे फ़ायदे हैं। पर बरसात में चाहे हमने मल्चिंग करी हो या जो पेड़ के सूखे पत्ते हों या जो हमने कैसे भी पत्ते जो आपके गमलों में आ जाते हैं, उन्हें आपको हफ्ते में एक बार साफ़ सफाई ज़रूर करनी है, क्योंकि आपको जो ये दिख रहे हैं पत्ते, इनमें से देखिए कुछ पत्ते बारिश में सड़ने लगते हैं लगातार वाटरिंग होने की वजह से। तो इससे क्या होता है, जब पत्ते सड़ते हैं तो उनसे मिट्टी में बीमारी उत्पन्न होती है, पैदा होती है, और वो बीमारी आपकी रूट्स को डायरेक्ट डैमेज करती है, जिसकी वजह से रूट डैमेज होता है तो पौधा डैमेज हो जाता है, उसकी ग्रोथ पे असर पड़ता है। तो इस प्रकार से अगर कोई खरपतवार या लीव्स जो पौधे की टूट के अपने आप गिरती हैं या फिर आपने मल्चिंग की हो, तो उसे इस टाइम पे गमले में से साफ कर देना है, मिट्टी को ऊपर से पूरी तरह से साफ रखना है, ताकि जो भी वाटरिंग हो वो ड्रेन होकर निकल जाए और कोई भी फंगस इसमें मिट्टी में पैदा ना हो। इसके अलावा दोस्तों एक और चीज़ मैं बताऊं कि जो हमारे पौधे में सूखी पत्तियां हों या जो फूल बनते हैं और फूल फिर वापस से ड्राई होते हैं, मैं दिखाऊं, ये देखिए, ये जो मेरा बाकी पौधे देखिए आप काफ़ी अच्छे से चल रहे हैं। इसमें क्या है, इसमें फंगस की वजह से ये ब्रांच देखिए आप, ये डैमेज हो गई है। तो इसे हमें यहाँ से तत्काल अलग कर देना है, क्योंकि अगर हम इसे अलग नहीं करेंगे तो ये बाकी ब्रांचेस को भी ख़राब करेगी। इसके अलावा दोस्तों जो देखिए ये फूल होते हैं, ये सूखने के बाद जब इसमें गिर जाते हैं और लगातार पानी आने की वजह से ये इसमें गलते हैं, सड़ते हैं, फिर इससे फंगस उत्पन्न होता है। तो मैं आपको और भी दिखाता हूँ।
जैसे कि ये देखिए, ये पोर्टुलाका है। नॉर्मल में क्या होता है कि जब फूल ड्राई होते हैं तो वो सूख के गिर जाते हैं, पर बारिश के टाइम में क्या होता है कि ये देखिए, ये फूल जो हैं ये गीले होके और इसी में लगे रहेंगे, सड़ते रहेंगे और सड़ के फिर वापस से इसमें फंगस पैदा करेंगे। तो इसे आपको टाइम टाइम पे अपने पौधे में से हटा देना चाहिए, जिससे कि किसी प्रकार की कोई फंगस या बीमारी पौधे में ना लगे। फिर दोस्तों बात करते हैं तीसरी चीज़ की। तीसरा जो सबसे इम्पोर्टेंट वर्क है वो बारिश के बाद आपको क्या करना है। ये देखिए, इस प्रकार से राख मिल जाएगी आपको, जो कि फ्री में मिल जाएगी। और राख जो है बहुत ही अच्छा फंगिसाइड का काम भी करता है और पेस्टिसाइड का भी काम करता है। तो पौधों में जो देखिए, ये सभी पत्तियों में पानी लगा होता है, पानी लगने की वजह से इसमें फंगस का डर होता है और बारिश के पानी से ज़्यादा ही फंगस लगता है। तो आपको क्या करना है, एक बार जब बारिश होके चली जाए तो आपको हफ्ते में एक बार इस प्रकार से राख लेना है और पौधों पे स्प्रिंकल कर देना है। देखिए इस प्रकार से, इससे कोई नुकसान आपके पौधों को नहीं होगा और जो भी फंगस या बीमारी पौधों में लग रही होगी वो नहीं लगेगी। और जो अगली बारिश होगी उसमें ये राख बारिश के पानी से वापस से धुल जाएगा और आपके पौधे काफ़ी हेल्दी होंगे, बिना फंगस के, बिना बीमारी के। पूरी बारिश के सीजन में आपके किसी भी पौधे में कोई बीमारी नहीं आएगी अगर आप इस तरह से ये तीनों काम हफ्ते में एक बार ज़रूर कर लेंगे तो। तो दोस्तों ये कुछ जानकारियाँ थीं जिससे आप बारिश में अपने पौधों को, अपने गार्डन को काफ़ी हेल्दी और ग्रीन रख सकते हैं। अगर जानकारी पसंद आई हो, वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें। कोई सवाल, कोई सुझाव हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। बहुत बहुत धन्यवाद।